अगर आप ITI electronics mechanic second year के स्टूडेंट हैं तो आगे इस वीडियो को देखते रहिएगा। इस वीडियो में मैं आप सभी लोगों के साथ 8051 Microcontroller के जितने भी इम्पोर्टेंट प्रैक्टिकल हैं वो आप सभी लोगों के साथ यहाँ पर शेयर करने वाला हूँ, उनके बारे में आप सभी को यहाँ पर बताने वाला हूँ। दोस्तों जैसा कि हम जानते हैं हमारे सिलेबस में 8051 Microcontroller है, तो ये एक इम्पोर्टेंट टॉपिक यहाँ पर बन जाता है, चाहे हम बात करें थ्योरेटिकली या फिर हम बात करें प्रैक्टिकली। इस टॉपिक पर दोस्तों ऑलरेडी मैंने बहुत सारे वीडियो बना रखे हैं, चाहे हम बात करें इंजीनियरिंग ड्राइंग की या फिर बात करें थ्योरी की या फिर हम बात करें प्रैक्टिकल एग्जाम की। अब दोस्तों आप सभी लोगों के यहाँ पर एग्जाम नज़दीक आ रहे हैं, तो इसलिए मैंने सोचा क्यों ना एक प्रॉपर वीडियो बना दिया जाए जिसमें कि आप सभी को बता दें कि कौन-कौन से इसमें इंपॉर्टेंट प्रैक्टिकल्स हैं और आप जो है इनको पढ़कर इनकी तैयारी यहाँ पर कर सकें। अब देखिए यहाँ पर दोस्तों जितने भी प्रैक्टिकल्स हैं ये मेरे एक्सपीरियंस, मेरी नॉलेज के अकॉर्डिंग मैं आपको बता रहा हूँ। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले हम आपको बता दें दोस्तों, अगर आप इलेक्ट्रॉनिक्स मैकेनिक ट्रेड के स्टूडेंट हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, चैनल से जुड़ जाइएगा। अभी आप सभी के एग्ज़ाम आने वाले हैं, एग्ज़ाम के लिए मैं इसी प्रकार से और भी यहाँ पर वीडियो लाने वाला हूँ, तो आप सभी लोग जो है चैनल से ज़रूर से जुड़ जाइएगा। इसी प्रकार से आपको आपके ट्रेड से रिलेटेड प्रैक्टिकल हो या फिर थ्योरी हो, उससे रिलेटेड आपको एमसीक्यू वगैरह या कोई चैप्टर या फिर कोई टॉपिक को एक्सप्लेन करने के लिए आपको वीडियो देखने को मिलता रहेगा। यहाँ पर पहला क्वेश्चन है, identify various ICs and their functions on the given microcontroller kit, या फिर यहाँ पर ऐसा भी हो सकता है on the given 8051 microcontroller trainer kit. तो इस प्रैक्टिकल में दोस्तों हमें करना क्या है, हमारे पास एक माइक्रो कंट्रोलर की ट्रेनर किट दी जाती है, उसमें बहुत सारे कंपोनेंट्स होते हैं, बहुत सारी आईसीज होती हैं, डिस्प्ले होती है, एलसीडी। तो हमें उन सभी के बारे में एक्सप्लेन करना होता है, उनके फंक्शन के बारे में हमें एक्सप्लेन करना होता है। तो यही दोस्तों हमें इस प्रैक्टिकल में परफॉर्म यहाँ पर करना पड़ता है। आपको बता दें इस पर ऑलरेडी मैं एक वीडियो बना चुका हूँ अभी रिसेंटली, तो आप उसको ज़रूर से देखिएगा, उसकी लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में यहाँ पर दे दूँगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, identify the address range of RAM and ROM. देखिए हमारे माइक्रो कंट्रोल में दोस्तों हम मेमोरी को यूज़ करते हैं, program memory and data memory means हमारी RAM एंड रोम। तो इसमें दोस्तों इसका कुछ स्टार्टिंग एड्रेस होता है, कुछ एंडिंग एड्रेस होता है हमारे माइक्रो कंट्रोलर में, तो हमें वही आइडेंटिफाई करना होता है। उसी के बारे में हमसे कहा गया है इस प्रैक्टिकल में कि आप जो है उसके स्टार्टिंग एड्रेस और एंडिंग एड्रेस के बारे में बताइए। इस पर भी दोस्तों मैं एक वीडियो बना चुका हूँ, उसकी लिंक भी मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, तो उस पर क्लिक करके आप उसको जरूर से डाउनलोड करिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, identify the port pins of the controller and configure the ports of inputs and output operation. देखिए इसमें कहा गया है जो 8051 Microcontroller होता है, जैसा कि हम जानते हैं दोस्तों ये 40 पिन्स की आईसी होती है, तो हमें कहा गया है कि आप जो है उसकी पिन्स को जो है आइडेंटिफाई करिए, किस पिन का काम क्या होता है, और पोर्ट्स बताइए कि कौन-कौन से इनपुट आउटपुट पोर्ट्स होते हैं ऑपरेशन के लिए यूज किए जाते हैं इनपुट आउटपुट, तो वो आप पोर्ट्स यहाँ पर बताइए।
ये भी इंपॉर्टेंट प्रैक्टिकल है दोस्तों, ये भी आपके एग्जाम में चांसेस हैं इसके आने के। नेक्स्ट क्वेश्चन है, use 8051 microcontroller, connect 8 LED to the port, blink the LED with a switch. अब इस, इस प्रैक्टिकल में हमें बोला गया है कि आप 8051 Microcontroller से कोई भी एक पोर्ट ले लीजिए। अब देखिए दोस्तों, जो 8051 Microcontroller होता है उसमें टोटल 4 पोर्ट्स होते हैं और हर एक पोर्ट्स एक एक 8 बिट का होता है, मीन्स एक पोर्ट में 8 पिन्स होती हैं। तो वही हमें बोला गया है किसी भी एक पोर्ट्स को ले लीजिए, उसमें 8 एलईडी को कनेक्ट कीजिए और कोई दूसरे स्विच में आप एक स्विच को कनेक्ट करिए और उसके क-, उसके माध्यम से आप जो है कंट्रोल करिए अपनी एलईडीज़ को और ऑन ऑफ करके मतलब ब्लिंक करके यहाँ पर बताइए। अब देखिए दोस्तों, इसके लिए आपको एक प्रोग्राम लिखना पड़ता है। सबसे पहले कील एक सॉफ्टवेयर होता है जो कि 8051 Microcontroller के लिए ही होता है, जिसमें हम प्रोग्राम लिख सकते हैं 8051 Microcontroller के लिए और फिर दोस्तों उसको हम प्रोग्राम करके जो है फाइनली उससे हम वो ऑपरेशन जो है परफॉर्म यहाँ पर करा सकते हैं। तो इसमें सबसे पहले आपको कील में एक प्रोग्राम लिखना पड़ता है, उसके बाद दोस्तों आपको सर्किट को बनाना पड़ता है और उस हिसाब से ये यहाँ पर वर्क करता है। तो ये भी दोस्तों एक बहुत इंपॉर्टेंट यहाँ पर प्रैक्टिकल बन जाता है। अगर आप नहीं जानते तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं, इस पर मैं एक डेडिकेटेड यहाँ पर वीडियो बना दूंगा। दोस्तों आईटीआई में नहीं पता, आप सभी लोगों ने आईटीआई में इसके बारे में पढ़ा या नहीं पढ़ा, लेकिन मैंने अपनी सीआईटीएस में इसके बारे में ज़रूर से पढ़ा हुआ है और वहाँ पर दोस्तों ये प्रैक्टिकल बहुत इंपॉर्टेंट है और हमें जो है प्रोजेक्ट वगैरह में दिया गया था कि आप इसके लिए प्रोग्राम लिखिए और इसका सर्किट कंस्ट्रक्ट करके जो है बताइए। तो हम लोगों ने जनरली मैंने इसके बारे में जो है काफ़ी सारे प्रैक्टिकल किए हुए हैं 8051 Microcontroller से रिलेटेड, जहाँ पर हमने प्रोग्रामिंग से रिलेटेड हो या फिर प्रैक्टिकली हो या फिर सिमुलेशन के थ्रू हो, तो काफ़ी सारे प्रैक्टिकल वगैरह किए हुए हैं। इसके बाद दोस्तों नेक्स्ट है perform the initialization load and turn on LED with delay using timer. इस प्रैक्टिकल में हमें कहा गया है कि आप जो है 8051 Microcontroller में एक एलईडी को ऑन ऑफ करवाइए, लेकिन जो ऑफ या ऑन की टाइमिंग रहेगी वो आपको टाइम डिले जनरेट करना है टाइमर का यूज़ करके। देखिए 8051 Microcontroller में हम दो तरीके से जो टाइम डिले होता है वो जनरेट कर सकते हैं, एक टाइमर के थ्रू और एक और तरीका होता है उसके थ्रू। तो यहाँ पर हमें बोला गया कि आप टाइमर का यूज़ करके आपको डिले जनरेट करना है, तो इसके थ्रू आपको फिर जो है आपकी एलईडी को ऑन एंड ऑफ यहाँ पर करवाना है, जैसा कि आप यहाँ पर पढ़ सकते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है demonstrate entering of simple program, execute and monitor the result. इसमें दोस्तों करना क्या है, ये बहुत ही सिंपल सा हमें क्वेश्चन दिया गया है यहाँ पर, इसमें हमें कुछ भी नहीं करना। देखिए मैंने जैसे कि बताया था आपको कि एक कील एक सॉफ्टवेयर होता है जिसके थ्रू हम 8051 Microcontroller के लिए प्रोग्राम में लिखते हैं। तो उसी सॉफ्टवेयर में दोस्तों हमें एक सिंपल सा प्रोग्राम यहाँ पर लिखना है, उसको एग्जीक्यूट कराना है डीबग करके, और फिर जो है उसका जो आउटपुट हो, रिजल्ट हो, वो हमें मॉनिटर पर शो करवाना है।
देखिए दोस्तों बड़ा ही अच्छा क्वेश्चन है, काफ़ी सिंपल है। इसमें आप एडिशन प्रोग्राम परफॉर्म करा सकते हैं, सब्ट्रैक्शन परफॉर्म करा सकते हैं, इवन काफ़ी छोटे छोटे जो एड्रेसिंग मोड के प्रोग्राम होते हैं वो भी आप इसमें परफॉर्म करा सकते हैं। तो काफ़ी सिंपल सा यहाँ पर क्वेश्चन दिया गया है। तो बस दोस्तों यही कुछ यहाँ पर क्वेश्चन थे। इस pdf की लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में यहाँ पर दे दूंगा। इसके अलावा दोस्तों इनमें से जौन सा भी क्वेश्चन हो जो आपको नहीं आता हो, आपको लगे कि जो है इसको समझना है, इस पर वीडियो बननी चाहिए, तो आप मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। मैं उस टॉपिक पर जो आपको एक्सप्लेन कर दूंगा, उस पर जो है एक डिटेल से आपको एक वीडियो बना दूंगा एकदम आसान तरीके से, ताकि आपको समझ में भी आए और अगर ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में आ जाते हैं तो उसको आप अच्छे से भी परफॉर्म कर सकें। मुझे उम्मीद है दोस्तों कि आपको वीडियो यहाँ पर अच्छा लगा होगा। अगर आपके कोई सवाल हैं, सुझाव हैं, कोई डाउट हैं तो नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर से बता दीजिएगा और वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। आप लाइक करते हैं तो इससे मुझे मोटिवेशन मिलता है। इसके अलावा इसको शेयर कर देना है अपने दोस्तों के साथ, अपने क्लासमेट्स के साथ, अपनी क्लास में, ताकि और लोग भी इसको देख सकें। और electronics mechanic ट्रेड के स्टूडेंट हो तो इसी प्रकार की वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, जुड़ जाना चैनल से। मैं और भी आपके थ्योरी के एग्जाम से रिलेटेड, प्रैक्टिकल के एग्जाम से रिलेटेड यहाँ पर वीडियो यहाँ पर आपके लिए लाने वाला हूँ। तो बस दोस्तों फिलहाल के लिए इतना ही। देखने के आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं फिर किसी वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।